हमारे लिए बीजेपी का मतलब है नरेंद्र मोदी जी।
जी।
गठबंधन मजबूत है, मजबूत रहेगा। नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में चुनाव लड़ेंगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities और मैं हूं आपके साथ रोशन। बिहार में 2020 चुनावी साल है। चुनावी साल है तो तकरार भी होगा ही। तकरार अगर विरोधी पार्टियों में हो तो सही लगता है, लेकिन इन दिनों JDU और बीजेपी के बीच फिर से घमासान शुरू हो गया है। दरअसल पिछले दिनों बीजेपी के एमएलसी संजय पासवान हैं, जिन्होंने बड़ा बयान दिया था, कहा था कि बिहार की जनता अब चाहती है कि बीजेपी का ही कोई नेता मुख्यमंत्री बने। इसको लेकर बिहार के सियासत में गर्माहट ज़्यादा है। JDU के लोग, JDU के जो नेता हैं वो भी इसको लेकर लगातार पलटवार कर रहे हैं। दिल्ली में हमारे संवाद सहयोगी सौरभ राज ने KC Tyagi से बात की है, जरा सुनिए वो क्या कुछ कह रहे हैं।
बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह हैं,
जी।
कार्यकारी अध्यक्ष नड्डा जी हैं।
जी।
उन्होंने स्पष्ट तौर पर घोषणा की है और सार्वजनिक तौर पर कि गठबंधन चुनाव लड़ेगा। गठबंधन की तीन पार्टियां हैं, JDU, बीजेपी और लोक जनशक्ति पार्टी। लोक जनशक्ति पार्टी के संरक्षक रामविलास पासवान और अध्यक्ष चिराग पासवान ने घोषणा की है कि तीनों पार्टियां इकट्ठे मिलकर चुनाव लड़ेगी। अमित शाह जी ने भी <clears throat> और चिराग पासवान ने भी बार बार दोहराया है कि श्री नीतीश कुमार के नेतृत्व में ही चुनाव लड़ जाएगा। तो फिर पार्टियों में टकराहट का प्रश्न कहाँ पैदा होता है? इक्के दुक्के व्यक्तियों के वक्तव्य को आप क्यों गंभीरता से लेते हो?
सर, जिस तरह से बीजेपी के तरफ से लोग कह रहे हैं कि नीतीश कुमार को पंद्रह साल का वक्त दिया गया, अब हमें वक्त दिया जाए।
कौन बीजेपी का कौन नेता कह रहा है? अमित शाह जी कह रहे हैं, नड्डा जी कह रहे हैं, संजय जायसवाल जी कह रहे हैं, किन की बात कर रहे हैं आप? हम ऐसे लोगों को कोई तरजीह नहीं देते। हमारे लिए बीजेपी का मतलब है नरेंद्र मोदी जी, अमित शाह जी और नड्डा जी।
जी। यानी कि सर, विधानसभा चुनाव से पहले अभी तक गठबंधन मजबूती से है।
गठबंधन मजबूत है, मजबूत रहेगा। नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में चुनाव लड़ेंगे और हम लगभग 220-22 सीटें प्राप्त करेंगे।
तो जिस तरह की जो खबरें आ रही है वो सब बेबुनियाद है सर।
कह चुका हूं, तीन बार कह चुका आपसे, चौथी बार अंतिम बार कह रहा हूं कि अमित शाह जी कह चुके हैं।
जी।
अब मैं आप किसी का भी नाम लेकर के कहने लगे तो वो बड़े हैं कि अमित शाह बड़े?
तो जदयू नेता KC Tyagi ने स्पष्ट रूप से ये बात कह दी है कि वो किसी और को नहीं मानते।
बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं अमित शाह, कार्यकारी अध्यक्ष हैं जेपी नड्डा और इसके अलावा वो किसी और नेता की बात को नहीं मानते हैं। जब हमारे संवाद सहयोगी ने उनसे पूछा कि संजय पासवान ने जो कहा उस पर आपका क्या कहना है, तो उन्होंने कहा कि ये कौन नेता है, मैं उन्हें तरजीह नहीं देता हूं। साथ ही निखिल आनंद जो कि बीजेपी के प्रवक्ता हैं, उन्होंने भी स्पष्ट रूप से कहा है कि ये संजय पासवान जी का व्यक्तिगत क्षमता के आधार पर दिया हुआ बयान हो सकता है, पार्टी का ये आधिकारिक रुख नहीं है। देखिए, इससे पहले भी संजय पासवान कह चुके हैं कि अब CM Nitish Kumar को दिल्ली की राजनीति करनी चाहिए। बिहार में उन्होंने 15 साल बतौर CM निभा लिए हैं और अब CM का पद बिहार में किसी बीजेपी नेता को मिलना चाहिए। बहरहाल आप बने रहिए Live Cities के साथ। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द सब्सक्राइब कर दें और अगर आप ये वीडियो Facebook पेज के माध्यम से देख रहे हैं तो हमारे Facebook पेज को भी लाइक कर दीजिए। धन्यवाद।